आप हमें आदि रहेगी, कभी ना भूल सकेगी बलिहार गया बाबा पर, जो आप से मिलने आता हूँ बलिहार गया बाबा पर, जो आप से मिलने आता अपनी कलासे आपने बाबा का मान बढाया गर्ब करेगा आप पे सारा, इश्वर ये परिवार आप हमें आदि रहेगी, कभी ना भूल सकेगी बाबा की शिक्षाओं से, सब में शक्ती भर देती बाबा की शिक्षाओं से, सब में शक्ती भर देती मुर्ली की तान तुम्हारी जीवन में रंग भर देजी सचाएगी मूरत दीदी दिव्य गुरों की खाल आप हमें यादि रहेगी, कभी ना भूल सकेगी देखा हमने आप की सेवा बेहद बेवीसाद शक्ति स्वरुपा दीदी आप को नमल है बारंबार आप हमे यादि रहेंगी, कभी ना भूल सकेगी आप हमे यादि रहेंगी, कभी ना भूल सकेगी आरणया सुदिक्ष्टिपी जी को समर्पित करने है तो उपस्थित है स्रिस्टि के इस नियम से जनम्मरन, सुद्धू, आना जाना हम सभी परिचित हैं और आज उसी क्रम में हम सभी यहाँ अपने मन के भाव दीदी जी को समर्पित करने के लिए हैं अभी हम सभी एक मिनट के मन और मोग के मौन के द्वारा दीदी जी को अपने सामने इमर्ज करते हुए अपने स्रेश्ट भाव सब कर्मों के द्वारा समर्पित करेंगे एक मिनट के लिए बिखुल साथ जिस स्थान पर भी हैं जिस रूप में हैं यह ब्राह्मन परवार आपको नई यात्रा के लिए स्रेश्ट संकर्म समर्पित करता है नेह भरी बाप बातियादें मिठी सी मुसकार जनम जनम की प्यासी रूम हूँ में भर जाती प्राह्म स्निल भरी दे दी की यादें मिठी सी मुसकार तेरी लगन में होके मादन में जीवन ये अपना गुजारूं दुनिया के मेले सारे जमेले भूल के तुझको पुकारूं योग अगरी में हर एक श्वांस है आहूं की समान जनम जनम ती प्राशी रूम में भर जाती प्राह्म जनम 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 स्नीह भरी बाह बाती यादें मिठी सी मुसकारूं फिर दे में अंकित है तेरी मूरत हर पर निहारा करूं मैं तेरी ही यादों में रह रहके बाबा हर पर गोजारा करूं मैं भागे वाल हूं कितनी बाबा फिली जो तेरी पहचा जनम जनम के प्यासी रोग में भर जाती थां सेंग भरी बाबाती यादें मीठी सी मुसकारूं इतना दिया तुने ओ मीठे बाबा मन में मेरे नाँ समाए दिवे रोड़ों का है ऐसा खजाना कोई भी न छीन पाए इक मूरली इक मदवन जिसमें मिले हर पर वरदार जनम जनम के प्यासी रोग में भर जाती थां समीद भरी दे के आदें मीठी सी मुसकारूं समीद भरी दे दे के आदें मीठी सी मुसकारूं अंदर से आपका हृत है हम सब की पानना के लिए बहुत ही करोना और तया से भरा हुआ था अक्सर हम प्रिस्णालेटी की जजमेंट बाहरी व्यक्तितु से करते हैं और अंतर व्यक्तितु को समझने में समय लगा देते हैं लेकिल देली जी का व्यक्तितु मैं कहूं कि आज हम सभी यहां हैं हम सभी बाबा के लगवे समय से बरे हुई हैं बाबा के लिए समर्पित हैं, तो ये सभी दिली जी की ही प्रेड़ना थी, दिली जी ने ही बाबा की प्रतिक हमकारे अंदर वो लगन पैडा थी, तो दोड़ों प्रिस्टालिटी आपके जीवन में थी, सच कहा है किसी ने कि सचमुझ बगवान ने उनको किसी पल एक विशेश कल के लिए गढ़ा था, ऐसे विक्तित्रों के आप धनी थे, ओम शंदी, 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 ये चट्र चलता आ रहा है और चलता ही रहेगा, पर इस काल शंद के अंदर पर देख सेंड, एक नवीनता से भरा हुआ है, इस काल चक्र के अंदर अगर हुम देखें तो समय प्रती समय हमारे पर्मात्मा पृता दें ऐसी महान आत्माओं को हम सब की सेवाओं के लिए तयार किया सुखा से वो सारी सम्रदियां जैसे बाबा कहते हैं अधारा जन्माइक अधियों से भरावर भी होता है चलो और में पूँ एक साधारत्ता में आदा है तो उनके साध जो गुजारा हुए एक ही पर्म वो पर्म किकना महान था हम तो जब बाबा की घर में कड़ों लखे थे तो एक अबोध मानक थे पर तो फिर भी बाबा ने उनके साध एक राइट हैंड के रूप में बहाँ ज़रूरत थी जहांपर भेनों के साध एक राइट हैंड हो जा आती है तो सेवा में प्रकर्वी होती है तो बल्लप्रपी धर्णी भी इसी तरह से भी जब शुरू शुरू में फारिदावाद की धर्णी पर जर्म हुआ पर सेवा का स्थान मिशेश बल्लप्रणी धर्णी बनी और उस समय पर दिवी को बहुत जरूर थी जबकि हमें खुजी ने पदा था कि हमारा ठीकाता कुछ साह है क्योंकि जब बाबा के घर में पहने प्रेनिंग करने के लिए निकले थे तो एक संकल्ब से निकले थे कि बाबा जहां रखेगा जैसे चलाएगा जो खिलाएगा हम कभी भी ना शब्द तो होगा ही नहीं सदा हा में हाँ होगी और तेरी रजा में हम रजा मन दो होगी शायर वही दुआई आज तक जीवन को चला रही है और इसी दह से स्रीवा के छेत्र में हम बहुत सारी चलापर रही पर विशेश रूप से ज़्यादा से ज़्यादा समय वीदी के साथ रहाँ कभी-कभी तो कैटिक जिसमें साथ में रहती है उसके संद का रंग तो उस पर चड़ता ही है तो कभी-कभी जो मैं परिदाबार में जाती थी तो मुझे ये ही कहते थे कि आप तो मास्टर सुदेश हो मना दिखाई देगी कि वो चली उनका बोलने कर्धंग, उनका उतने कर्धंग, उसकी मर्यादाई ऐसे अंदर छपती थी जैसे बाबा ने इतने प्रेंट कर दिया हो तो जीवन की इस यात्रा में बहुत बढ़ाव आई सेवा की इछे प्रमेंग पर हमने हमेशा दिखेदर एक द्रड़ता को देखा वो बाबा की वो मीरा थी जो सदा प्रभू लंदन में मगन रहती थी जब किस समय उननी सो पिचासी का कैसा था प्लास में भी आड़ दस लाइगें आते थे और किस तरह से उस समय पर जब दागियों के टेम पर बाबा नी बैकरी लाइफ सिखाई तो हमारे जीवन की भी वो लाइफ थी पर वो समय सदा की संतुस्ट रहती थी और हमेशा उनका मनोबल इतना सुखाई रहता था कि वो असंभु कालिये को भी जिस कालिये के लिए मन में ठान लेती थी उसे संभु कर लेती थी उनका सरण और सहर जीवन केवर हमको कदम पर कदम रखकर चल रहे थी हमने कोई महनत नहीं थी हमें तो बाबा नहीं दिखाया कि तुमारे बड़े क्या कर रहने है अब वो आदश में आदश के तो केवर हमने उनकी इस कदमों की पढ़े पढ़े और कदम में कदम विलाते वे जिस तरह से वो परमात्म लगन में सदा मगन रखी एक भरुसा ये संगर यूँग जो स्वर्णी ही रुक है बाबा नहीं इसको डाइमड ही रुक कहा तो हमने अपने दिदी को आज पुरे ब्राह्मन परिवार के अदर एक हीरे के रूप में चमकते वे दिखा जहां भी उन्हें कदम उठाया वहां मिट्टी भी सोना बन लिया ये उनकी सपर्टा थी और इतना मेहनत करते थे थे साजन नहीं हुआ करते थे सुविधाई नहीं होती थे किराए के मकार पर रहते थे पर वो कितने किणोओमेटर हर गाउ में वेहनद चला करते थे साजन में भी वो एक महानात्मा दिखाई दे थी दिव्यता की वो बोरती, वो छला और वो फला उस महानात्मा में हमने दिखा सांथी सांथ सेवाई करते-करते शरीर का दिमी साथ के ताब सामने आता है पर यही नहीं उससे पहने जो हमारे खादरणी भाई साथ थे बदलबगर के सीनियर और फरिदाबाद की धर्णी में सिर्वाओं का जिन्होंने सुन्दर भीजबोया विश्वनात पाई जैसे वो नाम वैसे ही उनका काम था दिवी के साथ हमेशा राइड हैंड बन करती उन्होंने हमारे मनोवल को बहुत बढ़ाया और दिवी ने भी सदा हर बात में एक भाईसाथ की आध्या का फालन करते वे वो सदा एंथा के बंदर में बनते पे सिवाव को आगे बढ़ाती है सिवा की सफलता तभी है जब संगर्थन है जहां संगर्थन तूडता है वहाँ सिवा बिखा जाती है वहाँ सुर्थी बिखा जाती है तो वो हमने उत गज़त की शक्ती भाईसाथ बभ estat कि आपके भी आएगा और पिछे भी आएगा. किसी को आपके पास करना, किसी को पीछे करना है. तो हमारे भाइस्थाब के सामने भी था हमने अपने घीदी जीवन में जाटा कि जिनोंने दिन राद लेखते विए, दिन का त्याव दरते विए उन्होंने दिल से भड़ साथ की सेवाएं की जिन्होंने यग्य में अपने जीवन को समर्भित किया था और जिन्होंने समर्भित किया तो समर्भण का सही अरथ किया था कि अंध समय पर पनिवार की तरह उन्हें मदद में ले तो उनका दिवार में भी शायद उतने मदद नहीं रहती है, जितना भाग के, सो भाग के, हमारे विश्वनात भाइसव करा है. पर जीवन की यात्रा में आना और जाना तो चलता ही है, भाइसवा भी अभी हमारे महेंटी मम्ता में बता रहे, सिवा के बाबा ने उनका चुनाव हिया, पर फिर भी भाइसवा अपने बहुत तारी महानात्माओं को अपने योग के तईयार किया, और दान दिभी जी फिर भी उनका पनोबन नहीं गया, और यो खांगे बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, और सेवाओं को भिखाते रहे हैं आज यह बदुलभुड की जो गफिया है हमने कोई महनत नहीं हम तो बनी-बनाई धर्णी पर आए हैं और बैटे गे हैं अगर हमसे वो भी न चले तो बात अलगे मंखन मिला हुआ है कि वो खाना है और खिलाना है बाकि हमने कोई बिलोना नहीं है कोई महनत नहीं आज जितने भी हम बाबरती रुझाई है केवल हम बनी-बनाई सिवाओं पर बैठे गे हैं तो यह सब उनका पिजेगत प्याप और तपस्या और गज़िदार है उन्होंने सेवा में अपने जीवन को सफल किया और टटे-कटे जीवन की इस यात्रा में अन समय पर एक वीडियों आपको ज़रूर दिखाएगी कि लास्ट मुमेंट पर कर पर सो एक दिदी का पोन आया था वो कहते हैं मैं तेरी सुदेश की तरे जो बनी नहीं सकती उसका मनोबन अभी नहीं किरा उनके बोल में आपने रिखा होगा जब हो बूल थी तो एक शेर की तरे उनकी गर्जना होती थी और जब उनकी शब्द नाज बुस्ते थे तो हर एके दिन पर प्रिंट होती थी मुल्ली ऐसे छपती थी बाबा का संदेश ऐसे छपता था कि वो बाबा का ही होकर बाब का ही बनकर निकलता था तो ये उनकी अंदर जब की पालना थी उनकी महनत भी और उसके पालना को और सभी भाई मेरों ने अपनी अपनी ली है पर उसके साथ ही साथ वो बताया यह मने बताया, तो लास्न मुमेंट पर अठारा जन्वरी का दिन था, जब की शरीव साथ नहीं दे रहा था, और अठारा जन्वरी बाबा का अर्णिन था, और ब्रह्मा हुज़े रुगा करता था, चट पर जन्वा था, उस दिन यह साइंस के साद्म की परिक्षा दे रहें। light terrain, तो उपर आएं चल सब्सक्राइब कैसे, UP काम काम करें। लिट भी तो लाइस पे काम करें। बड़ी परिक्षा की त़ड़ी थी, परबावड इस परिक्षा की खढ़ी में भी एक सेटन्ड में उभार दिया और 18 जन्वरी के दिल उन्होंने कितने बड़े संगर्ष के प्रियर्मेंटी किस तरह से हॉस्पिटल के अंदर रहते वे उन्होंने आखिक चिंतन करते वे शरीर को शरीर के हार में छोड़कर अपनी आख उन्नती का ध्यां दिया उसका अन्वा उन्होंने अपना बहुत सुदा रूप से सुनाया जो हर एक के भाई दिल में छब जया पर हमें ऐसा नहीं लगता था दिवी वैसे भी मुझसे शुदू-शुदू से कहती थी तो क्यों को खासी वासी तो रहती थी बहुत थी बहुत मेरें ज्यादा समय किया हमेशा ही बो अपको हमेशा यही बात रखते हो हो सकता कहीं विदाई हमेही न दे दो ऐसा ना होगी आपके हैंडी आपके साथ कहते नहीं है ऐसा तो होगा नहीं पर मैं जाने बाद हूँ प्रतु हमने देखा बिमाद तो हमेशा ही है तो और 26 जनवरी का बोदि जो बैरों को भी मदमन क और हम भी मदबर जाने की तयारी में ही लगे लेते और न्यारे और न्यारे होकर जिस तरह से उन्होंने सिवाई भी उन्होंने लास में भी वो न्यारे और प्यारी पर्द का बैनस सिखाते वे ये भी कहा कि मेरी तब्रत खरावे तो देहनों यहां दो जाओ कुछ भी हो सक अब आज उनकी जब एक बार मना हमें याद आती है, तो वो यादिक कोई साधारण नहीं है, वो यादिक इतनी शक्ति शाधी है, अभी 18 जन्वरी बाबा की ख़र जाने का था, आपको बता 18 जन्वरी का प्रोग्राम, कैसा प्रोग्राम होता है, पर बीदी जी वो बात नहीं कैसे जया आई बाबा की अदर दी जी आपके आए, और एक सेटेंग में हम सब सेवाओं के लिए तयार हो गए, मैंने था दी नहीं हैं, अब ठीन होती रही, तो बाबाबा जो हमें सिखाता है, हमारे बडे जो सिखाते हैं, केवल हमें उसके वदम पर रखते वे, उनके उनके आच्छन को उने जीवन के अंदर अपनाते वे यही शर्धा के सुमन आजू धीदी को सम्मान के रूप में सवर्पित करते हैं कि जिस तरह से उनने अपने जीवन के दुआना अनेका अन्माउं की पालना की सेवा ही और मर्यावित भुकर रहे तो हम उस सब का पाठ का अनुकर ऐसरु साथ unless व्याट से ब्याइ़ से ब्याइब भूद। में तो भूदि वी साथी पहनी देवा लिजा तो मन से निकाल यह कोई के साथी व्याटका तो हई है चाहिक़र कितना भी प्यार प्यारदा है और अफ्याट भूओं में हम सब साथी है भग्वान थे हम तो रेख रही है बतन से, कि वही यह जो सेवाई आज उनों हमारे पर छोड़ी हैं, हम उसको इतना सफल बना रहे हैं, तो हमें उस सेवाउं को आपे बढ़ाना है, उसके उव्रीदों को फूल करना है, यही दिदी के प्रति हमारे सम्मान और शर्दा की, शर्द्रा सुमन समवर्थित है zamorफित है। इस पावरक में और लिस्ञान पर, बहुत पी आister्णिय जैसेश्वी, तेजश्वी, औजश्वी , बहुत पीर करुना में candhami नहीं आतनिय के शुदेश्वेजीदी xemती सभवा में उपस्थे, मेरे साथ बैठी हुनी, उनके विचारों को उनके आधर्शों को जन जन तक पहुंचा रही हुँ उनके सपनों को साघार कर रही और उनके प्रचिनों पे चर्व रही आधर्णी है शुशिला दिदी जी, संहीता दिदी जी और मुंता दिदी जी और बहुती पिनेशील और प्रहुशील, जोती भाई और इस सभागार में उपस्थित, चेतना के और नेर की सादक में लगे सभी सादक पहना और भाईयों, अभी दीदी जी ने संचेज में दीदी सुदेजी जी के बारे को बताया, और मुझे भी बहुत नजदीक से दीदी जी को जानने का हुपा मिला, दीदी जी जब भी मिलती, तो बहुत करणा के साथ हमेशा अपना इसनय वाशिरवाद दिया करती दी, और जब विमार थी, तो मैंने भी उन देखा, पर उस मुझके गड़ी में भी उनके चैरे पे कभी कोई शिकन मैंने नहीं देखी, कि उसी ताकत और हिम्मत के साथ हमेशा बाबा की सेवा में लगी रही और अपना पूरा संपूर जीवन बाबा की सेवा में सब्सक्रित किया और तुमी की मेहनद, कड़ी मेहनद और डेट निष्चे, ताई आज यह बल है, यह बापा की इस्वड़ी यात्रा जो बल लगड़ी है, आज यहां तक पहुंची और यह परिवार, इतना बड़ी परिवार के रूप में आज यहां बैठा है, तो दीजी के इटेट निष्चे का रही आज है, जिस तरीके से और रही महनत करी, दीजी ने बड़ाया की वही कितना अबावत ता उस समय, और उस कड़ी महनत से, आज यहां तक उन्होंने यह आप्रा कुई की, तो मैं आज दीजी के चड़ों में अपने इस्षदा दोन अप्वित करता हूं, बहुत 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 देव ओंशाली, के देएं, जिन से मेंकर जिन्दगी से प्यार हो जाए, क्योंकि दुनिया के अधर बहुत से बहुत से वियंटित्व आएं हैं, और इस दुनिया से चले भी जाएं, तो तो संसार में कुछ ऐसी आत्मा ही होती है, जिन से मेरकर जिन्दगी बन जाती है, जिन से मेरकर जिन्दगी से प्यार हो जाता है, ऐसे घ्यंटितु इस संसार में बहुत ही गिल्दे हैं. और हमारी आतर्णिये मीची दीडी उन्ही ग्यंटित्रों में से इट हैं. हम सभी दीडीजी की सिक्षाओं से करिए, दीडी की पालना से करिए, वाकिफ हैं और अभी सुषिदा देभी ने भी उनके साथ अपने अनुभव सुनाएं, मम्दा भेहन भी सुना रहे हैं, क्योंकि हर एक व्यंटि का अनुभव अलब अलब रहता हैं. और हमारी दीडी जो पूरे फारिदावाद में ही करिए, क्योंकि सभी चांदे हैं, नशीर परिदावाद, लेकिन पलवर तक भी, जब दीडी मुरली सुनाते थे, तो सभी के मुक्षे यही बात निकलती थी, कि मुरली तो हम बहुत सुनते हैं और बहुत जगां हम हमने सुनी हैं, परदू जब सभेश दीडी मुरली सुनाते हैं, तो ऐसा लगता है कि एक एक बात हमारे दिल के अंदर उतर रही है है बाबा की ही मुर्ली बाबा के ही महावाक्यों को इस तरीके से सुनाना भी किसी के दिल की अंदर उतर जाए और उसका जीवन बच जाए ये भी एक बहुत बड़ी कणा है सिर्फ एक कणा नहीं लेकिन हम कहेंगे आल राउंडर दिली जी की मनुमा में लेकर हम यहाँ पर बैठ करके सुनाने के लिए बैचे तो शायद बहुत समय कर जाए हर चीज में क्योंकि हमारा तो उतके साथ लॉकिक भी संबद है और अलाके भी संबद है प्रंतो हमने अपने जीवन में देखा दोनों संबद होते वे भी उनका बैलेंस रहा क्योंकि हमारे सांसाथ और भी कन्याई कहिए बेहने कहिए बापा की सेंचर पर रहते हैं और वो आएं किसी को ये फील ना हो कि इनका इनके साथ लॉकिक संबद है ये इनके साथ ज्यादा करती है इस चीज का बीदी को हमेशा ही ध्याद रहा है और ये भी हम दंगे की चोड से ही कह सकते हैं जैसे बापा ने अने परिवार को उसमें उनके बहुत सारे ऐसे लॉकिक संबद माले में लिए जो यग्ये में समद्बित हुए प्रतों ब्रग्वा बाबारे कभी फर्त नहीं किया कि यग्ये में सभी आई है चाहिए उनके बेचे आई है चाहिए उनकी बेची आई है लेकिन समान गृस्टी रखी है उसी परकार अगर हम भी इस यग्ये में आए तो हमने देखा कि धीली का बैलन्स इतना रहा कि सब के साथ विल्कुल समान कभी यह नहीं कहा कि हाँ, यह कभी मेरी बैयन की बेची है, तो इसको मैं जादा एक्स्टर करूँ कभी नहीं मने किसी किसी के मन में आता था कैते अच्छा आप हमारे विष्टे में करिए समाज में करिए अच्छा आप उनके पास रहती है फिर तब ठीक है आपको जादर सभूर दिलता होगा परन्तु नहीं ऐसा में जो सब के लिए दिया वही हमारे लिए दिया सब के लिए बना करें, तो ये बैलन्स उनका सदा बना रहा, क्योंकि जैसे वो नियम और मर्यादाओं में आदर्श की, वही चीज उनके साथ हम रहे हैं, तो उनों ने खूंट-खूंट कर पेहनों की अंदर भी वही चीज समाहित की. आज हम सभी डिदी के बाद, क्योंकि लगता नहीं है कि डिदी गढ़े हैं, डिदी अपनी हमाने साथ हैं, क्योंकि कोई दिने कारिये रूप करते हैं, तो सब देव डिदी की याद आचातरी है, कि डिदी ऐसे कहलेते हैं कि इस कारी को ऐसा करूँ है। सभी डिदी से आज हमाने साथ नहीं है, लेकिन सुक्षम में, आज भी, चाहिए वो स्वन के अंदर आपके अपना मैसेज दे जाते हैं, चाहिए प्रेणाई दे जाते हैं, वो आज दिन तक भी इसी बरलवगर की बग्या की पालना कर रगी है। चाहिए निमित कोई और बन जया, लेकिन ये दिदी की ही शक्ती है, ये अधिदी की ही सिक्षाए है, कि आज हम सभी बेहने भी यहां पैची है, और ये पालना आगे दे रगी है, तो वास्तों में बीच दीदी ही रगी है। जैसा लागी हम सभी तो मदखन खाने के लिए, ही यहां आए है, सब कुछ बना हुआ ही अवे दिदा, लेकिन असली जो त्याग रहा है, वो उस समें दीदीजी का ही रहा है, कि कहां कहां पैचर की। जब उन्हें लटक करके भी, खड़ियों करके भी, इतनी दूरी तब गर्मी के अंतर थी, वो जाकर के मैनत करते थे, और कैसे, पूरा-पूरा दिन खाना नहीं खाया, कभी ठाया, कभी नहीं खाया, लेकिन सेवाउं को इतना बिजी तें, तब ही आज ये बल्लागर की आज शायल सभी बिवी को याद कर लेएं, तो दिभी भी हम सब के बीच में, आप सब हैं, बेखकर के, खुश हो रहे हैं, क्योंकि आप सब उनकी ही मैनत का फल हैं, तो हम सब का दिन से हमारी ऐसी आतन्ये बिवी जी को शंत शंत नमल है, और दिन से उनके प्रभी, श्रधा प्यार भरी, श्रधांचरी समर्बित हैं और हम आज सभी मिलकर ये एक दृण प्रतिक्या करें कि जो आज दिली में हम सभी के साथ रखी, जैसे दिली जी नियम मर्याताओं पर अटिंग रही और बाग को प्रतक्ष करती रखी, तो हम सभी भी उन्हें की सिक्षाओं को याद लगती हुई, बाबाको प्रतक्ष करेंगे और सदें बाबाकी नियम और हम्यादां पर शैर्टे रखेंगे, ऑनाय आपने ही जीने का तरेक्ता, गर्रुआ अब्धी और सिखाना था, ओदीली ऐसे तो न जाना था, ऐसे तो न जाना था, अधी मैं अन्ज पर आवं बत हमारे आतरनिया सुन्दर लाग भाईच्वा अपने अनम से अभगी अपनी शक्तियों से बहुती सुन्दर से बहुते पाईच्वा मुझे यादे जब मेरी मांदाजी कर देहामास हुआ था दोना सत्रा में तो उसमें ये विचाप चत्रे किसको तो लाए तो उसमें ये बड़ीदी से बात हुई कुशादीदी से अदुए ही पिचाप चला ति माई सुन्दर दीगी समान के इस तारे को संभादे में तो उनकी भाषा उनकी मरता होंगे पिचाप ने चाप उनको हाद चिर्पड़ देने का तरीका बहुत ही सुन्दर था बहुत ही छूने वाला था जहां हमें उन्हें को बोश करा हैं हमने मेले लगा हैं देले में दो चाप पांच मेले लगे हमारे तो मुखे लगता हैं रूप में मुखे हमारी कितनी भी आपे दियाइतिसों के देए उनके भी जो भी सेवावतिती वो दिद्धी कोई चुना जाता था और अब उनकी यादे हैं आप साथ यावे जिन्दा हैं और ही साथ से बड़ी नवारी उनके प्रक्ति समझ चलता है हमारी मेरे से चाथ आप साथ बड़ी हैं लेकर उससे जो पांच मेली वो बहन से ज्यादा मारी बात की और बड़े पाहिं चोगे उन्होंने का बहुत सनेता मेरे से बिल्दिगा और उन्हेया साथ आपके बहुत खाता कोई भी बात जब भी हम करती भी बहुत ही लेकर आज उनकी आपको बहुत आपी है बाबाने अपने पास उसको जो भी नया स्थान दिया है यहाँने यापके हैं बहुत होगी आसी आपको आपके आपके ऊपका का उने का बाबा थेन के ला debugging घार्नाव・ो कि देवार्न वह लोगा हुरूने आंगिा क्रिकल आपकी कभिचितों लोगे हार में विसे जगतों। हम भूशन में आम यादे नहीने है सम्तारां किहती देनी समेर्न विसे हट भर Agora को डेंडी क्रिकल आंगि ऑफृूने। उने के प्रिंदि का जो आप में हमांी लिक ए शनि खानु है। अब हमें तो यही है करता है। अब हमें तो यही क्रदा हैं। अटियो उन्रूने रूंत थ्रहमा हा लगती है। एम दोने में परिक्षे पार्ती, अपने हम यारोक के दिरिखं है हमाने है के हिजए तो खुर्दी सब्हार कुछी कि उन्हों प्तिन बीज़े से ही इस दीवी की यालग यालग आती नहीं उनसे ही मिर पालन दिनि चुशिखा, नहमाबाबा काया दस है उनके पकचन बंपर चण्ना है हमने शाकार में परना परफ़ा वागी नहीं थी, विस शाकार में, सो देज दी दी कि जो परना थी, आज हमारी जी ओन में. जैसे जैसे उनकों के अंदर विसे इस लब परना तो नहीं यह विसे इस थाए थी. मुझे उनकों इतना सिखाया कि मैं समझ नहीं सकता कि मैं ज्यान में किस तरह से परना करके वो मैं आगे पड़ाया, हर चीज सिखाई. मैं देखता था हमारी जी कीटर बाटसवाना थी दीरी में, अटीस साल पेल खूली थी, और जब हमारी बाटसवान पर बड़ी बेने किलास के दिया रहता थी, हरी नगर से शुखला देती, फीनवाने, दी पहनिया जाते थी, आकर की देखते थी सुखाय अच्छी नहीं कि मैं अपने अपूरा सफ़र करते थे और अपने सटा थे जेखते थी सुखाय, देखो, बड़े आये हैं, तो क्या सित्या करना हैं, मैंना दीबी जी से चल हमारी पहली मुलाकात थी, उससे पहले रहो, 78 में अपना दिर्वी जो चौन का सेंटर है जह हो जाडता थी, और अपना दिरा करते थे वाखे, हमारे कुछ क्वेस्टन से, वहां हमारे वो तोखन पे, जो जीवन में हम सोच नहीं थे, शिवर्शंकर में पर क्या है? अभी बैठो सभी, दो मिट बैठो, स्री कर्शन पर प्रवार्मा में पर क्या है? ये 200 एक्षबिए रहा रहा है सारी बाते हैं, हम ने सेकी, लेकिन सुभेश दिदी के साथ, जो हमारा सात रहा, उसमें उनोंने हमें परवुत सिखाया, कैसे पानना की जाती है, कैसे मर्या दाओं में आज करके चलना होता है, व सअगुन के जीवर्स से हम न सीखाएं। आज जो मैं हूँ, वो सब उनकी वज़े से हूँ. छे हामारे और नियत साफु हो, है वही इंसा चाहा, इंसानियत का वास हो, है वही इंसा चाहा, इंसानियत का वास हो, काम हो अच्छे हामारे और नियत साफ हो, है वही इंसा चाहा, इंसानियत का वास हो, काम है वही इंसा चाहा, इंसानियत का वास हो, दूसरों के दर्द में जो धोने अपने दर्द को, रब भी देता है दुआई, ऐसे उस हम दर्द को, दूसरों के दर्द में जो धोने अपने दर्द को, रब भी देता है दुआए, ऐसे उस हम दर्द को, पांत के सुख दुखो, जिसके दिल में ऐसी प्यास हो, है वही इंसा जहां, इंसानियत का वास हो, है वही इंसा जहां, इंसानियत का वास हो, देदी के इंसानियत और देदी का अच्छा स्वा, आज इस कितना प्यारा और कितना इस देड है, हम सभी देख रहे हैं, कितनी बधिया है ठीर होई आज, जिन्दगी में कर्तियां होती ही आई है सभी से, काम जो करता है कर्ती होती भी तो है उसी से, अपनी कर्तियां तो होती आई है सभी से, काम जो करता है कर्ती होती भी तो है उसी से, अपनी कर्ति जो सुधारे दूसरों की मापुर होई, है वही इंसा जहां कि इंसानियत का वासु होई कि अरे प्राइब बाशणा जो की वासुआ जो की उपनी तो है रखं़ को बाश्यू आए जो चाव से, चल्च्वा जो रखं़ को जो है कर्ता है झाल झाल